दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए लेके आया हूं ककाशी का एक एनिमी सेटअप। इसका मैंने पार्ट वन पहले अपलोड कर दिया था एंड इस वीडियो में पार्ट सेकंड के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे मैंने HomeScreen को एक लाइव वॉलपेपर के साथ कस्टमाइज किया है। यहाँ पे आप देख सकते हो लुक आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। एंड बात करें लॉक स्क्रीन के बारे में, वो भी आपको यहाँ पे फुल चेंज देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको प्रीमियम वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पे हम कोई भी के का यूज नहीं करेंगे एंड प्रीमियम यहाँ पे आपको सेटअप देखने को मिलेगा। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड बात करते हैं कैसे आप इस सेटअप को क्रिएट कर सकते हो। तो सेटअप को क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे कुछ बेसिक सेटिंग्स करना पड़ेगा। बेसिक सेटिंग्स क्या है, यहाँ पे आपको चार आइकन्स ऐड करना है एंड यहाँ पे आपको कोई भी विजिट ऐड नहीं करना है, क्योंकि इस सेटअप में हम कोई भी विजिट का यूज नहीं करेंगे। ओनली आपको यहाँ पे सिंपल HomeScreen डिजाइन देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे चार आइकन्स यूज करना है। उसके बाद आपको स्क्रीन के ऊपर जूम इन करना है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है सेटिंग वाले आइकन के ऊपर, मोर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना एंड यहाँ पे आपको आइकन साइज देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्लिक करके इसको यहाँ पे कुछ इतना रख लेना। उसके बाद बैक कर देना। अब बारी आती है यहाँ पे थीम्स को डाउनलोड करने की। तो आपको क्या करना है, थीम स्टोर ऐप की ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको फर्स्ट नंबर की थीम ये वाली डाउनलोड करना है M B L V four के नाम से। एंड देखो ककाशी के पार्ट वन में भी मैंने इस थीम को यूज़ किया था, क्योंकि ककाशी की कोई भी थीम अभी थीम स्टोर पे अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे हम बरूटो थीम का यूज़ करेंगे तो आपको ये वाली यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। थीम को डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे डार्क मोड को इनेबल करना है। उसके बाद इस थीम को आप अप्लाई कर देना, कुछ भी आपको यहाँ पे कस्टमाइज नहीं करना एंड ये थीम आपके सामने अप्लाई हो जाएगी। उसके बाद बारी आती है आइकन्स को चेंज करने की। तो आइकन्स को चेंज करने के लिए बेसिकली आपको फ्लावर यूआई थीम का यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। थीम को डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। आइकन के ऊपर टिक लगा के इसको अप्लाई कर देना। आपके सामने सिस्टम आइकन्स एंड जो थर्ड पार्टी ऐप्स होते हैं वो आपके सामने चेंज हो जाएंगे। उसके बाद बारी आती है लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज करने की। तो लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज करने के लिए बेसिकली आपको टेक लाइट थीम का यूज करना पड़ेगा। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। बट आप इसको लॉक स्क्रीन के ऊपर जैसे अप्लाई करोगे आपके सामने ये वॉलपेपर शो करेगा। इसको आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। तो लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर कैसे रिप्लेस करते हैं उसके लिए मैंने फुल वीडियो बना रखी है। अगर आपने नहीं देखी तो आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, चेकआउट कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पे कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, लॉक स्क्रीन के ऊपर टिक लगा के इसको अप्लाई कर देना। बट आप जैसे अप्लाई करोगे आपके सामने यहाँ पे जो कंट्रोल सेंटर देखने को मिलता है वो डिफॉल्ट हो जाएगा। इसको आपको वापस से रीचेंज करना पड़ेगा। तो इसको रीचेंज करने के लिए आपने जो फर्स्ट नंबर पे थीम डाउनलोड किया था M B L V four के नाम से, इसको आपको वापस से अप्लाई करना पड़ेगा। तो कैसे अप्लाई करना है, इसको अप्लाई करने के लिए आपको कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, सिस्टम के ऊपर टिक लगा के इसको अप्लाई कर देना एंड सभी थीम्स आपके सामने अप्लाई हो जाएगी।
एंड उसके बाद आप देखो आपके सामने होम स्क्रीन डिजाइन कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आपको वॉलपेपर को चेंज करना है। तो होम स्क्रीन का वॉलपेपर चेंज करने के लिए आप देख सकते हो आपके सामने ये वाला वॉलपेपर देखने को मिलेगा। इस वॉलपेपर का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे आप इसको ऑन करोगे आपके सामने एक लाइट एनिमेशन देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे मैंने ककाशी का टेक्स्ट भी ऐड कर रखा है, तो डाउनलोड कर लेना वॉलपेपर को। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेट वीडियो वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्लिक करके इसको होम स्क्रीन के ऊपर अप्लाई कर देना एंड कंप्लीट आपका सेटअप अप्लाई। कंप्लीट सेटअप को अप्लाई करने के बाद आप देख सकते हो आपके सामने होम स्क्रीन डिजाइन कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको जो वॉलपेपर देखने को मिलता है वो भी कंप्लीट चेंज हो जाता है। एंड यहाँ पे आपको न्यू एक थ्री डी इफेक्ट देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे भी आप देख सकते हो आपको लाइटिंग एनिमेशन देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे आप देख सकते हो आइकन्स को मैंने एक डिफरेंट टाइप का लुक दिया है। एंड यहाँ पे आपको कुछ ऐसा लुक देखने को मिल जाता है। यहाँ पे मैंने ककाशी का टेक्स्ट ऐड कर रखा है एंड कंप्लीट आइकन पैक आपके सामने चेंज हो जाएगा। साथ ही बात करें यहाँ पे कंट्रोल सेंटर के बारे में, ककाशी की अभी कोई भी थीम थीम स्टोर पे अवेलेबल नहीं है। पहले वाले सेटअप में भी मैंने आपको बरूटो थीम के बारे में बताया था एंड इसमें भी मैंने यहाँ पे बरूटो थीम को यूज़ किया है। तो अगर आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो कंट्रोल सेंटर आपको फुल चेंज देखने को मिलेगा। नोटिफिकेशन सेंटर की बात करें आपको कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू देखने को मिल जाएगा। बात करें यहाँ पे सेटिंग वाई के बारे में तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू देखने को मिलेगा। यहाँ पे भी आपके सामने जो वॉलपेपर देखने को मिलता है वो कंप्लीट चेंज हो जाएगा एंड फॉन्ट भी आपके सामने चेंज हो जाएगी। बात करें यहाँ पे लास्ट फीचर यानी लॉक स्क्रीन के बारे में तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू देखने को मिलेगा। यहाँ पे वॉलपेपर में मुझसे जितना क्वालिटी इंक्रीज हो सकता था यहाँ पे मैंने कर दिया एंड आप देख सकते हो यहाँ पे आपको जो टोगल्स देखने को मिलते हैं वो भी प्रॉपर वर्क करेंगे एंड विजिट भी आपके सामने चेंज हो जाएगी एंड कंप्लीट यूआई आपके सामने चेंज हो जाती है। एंड ये सेटअप बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है, अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। लिंक आपको दोनों वॉलपेपर्स का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।